तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी, अपना ख्याल रख रही होगी। बहुत दिनों से CRIME Tak फैमिली मेंबर के बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि Mossad की फिर से कहानी सुनाएं। Mossad के जासूसों में बहुत इंटरेस्ट है लोगों का, मैं ये लगातार देखता हूँ, मेल पढ़कर भी अंदाज़ा होता है। तो आज बारी है Mossad की एक खूबसूरत लेडी जासूस की, और ये कहानी एक ऐसी कहानी से जुड़ी है जिसमें एक वक्त में पूरी दुनिया में भूचाल आ गया था जब एक रिपोर्ट छपी थी ब्रिटेन के अखबार में, और उसके बाद क्या कुछ हुआ Israel को लेकर, एक कोहराम मचा था। दुनिया को पहली बार पता चला था कि Israel गुपचुप तरीके से क्या कर रहा है। आपको शुरू से पता है कि Israel 1948 में जब बना पहला यहूदी मुल्क, तो Israel के चारों तरफ अरब देशों के सरहद जुड़ते हैं, जिनके साथ Israel के रिश्ते कभी अच्छे नहीं रहे फ़िलिस्तीन को लेकर। तो जब Israel एक देश के तौर पर जन्म लिया तो Israel को शुरू से ये मालूम था कि अगर सर्वाइव करना है चारों तरफ से इन अरब देशों के साथ तो ताकतवर बनना पड़ेगा, और इसीलिए वो अपनी मिलिट्री इंटेलिजेंस, जिसके बाद Mossad का भी जन्म होता है, दुनिया के सबसे कहते हैं होनहार, सबसे खूंखार जासूस जिसके पास हैं। पर इन सब के साथ साथ Israel को यह भी था कि उसके पास न्यूक्लियर वेपन होना चाहिए ताकि आसपास जो दुश्मन देश हैं उनसे अपना बचाव किया जा सके। तो Israel के जन्म के बाद से ही Israel nuclear programme में लग गया, लेकिन उसने दुनिया से इसको छुपा कर किया था। हालांकि फ्रांस उसकी मदद कर रहा था, बट जब भी उससे पूछा जाता तो वो हमेशा या तो इनकार करता ना इकरार करता, बट कहता कि मैं जो भी कर रहा हूँ शांति के लिए। लेकिन Israel अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पे काम करता रहा था। आज की कहानी उसी न्यूक्लियर प्रोग्राम से जुड़ी हुई है। एक ऐसे शख्स की कहानी है जो एक राज खोलने जा रहा था, और Israel नहीं चाहता था कि वो राज दुनिया के सामने आए, और उसके लिए उसे ट्रैप करना था। वो जिस देश में था वहाँ पे Israel ये भी नहीं चाहता था कि उस देश में कोई खून खराबा हो या उसे जबरन लाएं, ज़बरदस्ती लाएं, क्योंकि उस देश के साथ Israel के बड़े अच्छे रिश्ते थे। उस वक्त वहाँ की प्राइम मिनिस्टर मार्गरेट थैचर, इंग्लैंड की बात कर रहा हूँ, उनके साथ बड़े अच्छे रिश्ते थे। इंग्लैंड की खुफिया एजेंसी केजीबी के साथ अच्छे रिश्ते थे। तो अब Israel को ये था कि अपने उस दुश्मन को जो उनका राज फाश करने जा रहा है उसे इंग्लैंड से Israel लाना है, लेकिन बिना खून खराबे के और बिना उसकी मतलब खिलाफत के, उसकी मर्जी से उसे इंग्लैंड से बाहर निकालना है। काम मुश्किल था और इसके लिए एक हनी ट्रैप का जाल बिछाया गया। तो पूरी कहानी आपको बताऊं, शुरू करूं उससे पहले एक बार फिर आपको बता दूं कि ऐसी ही तमाम कहानियां जुर्म की दुनिया से लेकर सियासत की दुनिया, बायोग्राफी, रहस्य, रोमांच, हॉरर, मिस्ट्री, KuKu FM पर भी आप सुन सकते हैं। ऑडियो बुक है KuKu FM, जहां पर आप तरह तरह की कहानियां अपनी मनपसंद की सुनेंगे। और CRIME Tak फैमिली के लिए CRIME50 है, डिस्क्रिप्शन पर एक लिंक है, आप उसमें जाकर देख सकते हैं डिटेल। और तो अपने शौक की कहानियाँ, अपनी मनपसंद कहानियाँ KuKu FM पर भी सुने आप जब भी मौका मिले और एंजॉय करें।
तो ये तो रही बात KuKu FM app की। अब अपनी कहानी के ऊपर लौटते हैं। mordechai vanunu, नाम थोड़ा सा टफ है तो वनुनु ही पूरे इसमें नाम लेंगे क्योंकि उसका नाम असली वनुनु ही था। वनुनु एक नौजवान, हालांकि इसकी पैदाइश मोरक्को में हुई, फादर एक ग्रोसरी शॉप चलाते थे, ये लोग मोरक्को में रहते थे, लेकिन फिर मोरक्को में कुछ हालात ऐसे बने कि इन लोगों को 1963 में मोरक्को छोड़कर इसराइल जाना पड़ा। अब वनुनु के पिता जो थे वो एक यहूदी थे, तो वनुनु का एक का जन्म जो है एक यहूदी परिवार में हुआ। और इसराइल की खासियत है कि वो अपने लोगों को चाहे दुनिया के किसी भी देश में हो फ़ौरन अपना लेता है। तो वनुनु भी मोरक्को से उसका परिवार इसराइल पहुंचता है 1963 में। वहाँ कुछ दिनों के बाद उसके फादर वहीं पे एक दुकान खोलते हैं, ज़िंदगी ठीक ठाक चल रही थी। वनुनु को स्कूल भेजते हैं, पढ़ाई लिखाई करते हैं, और वो एक रब्बी थे, एक धार्मिक गुरु थे एक तरह से वनुनु के फादर। तो इसराइल में उनकी अच्छी खासी वक़्त थी, अच्छी खासी हैसियत थी। धीरे धीरे स्कूल के बाद फिर कॉलेज फिजिक्स विजिक्स की पढ़ाई की। इसके बाद वनुनु वहीं पे छोटे मोटे अलग अलग नौकरी करने लगा। पहले वो फोर्स में गया, वो पढ़ना चाहता था इसराइल एयरफोर्स का पायलट, बट एग्ज़ाम में फेल कर गया। फिर उसने कुछ दिन आर्मी के लिए काम किया, कुछ दिन और कुछ काम किया, और फिर ये सब करते करते आखिरकार उसे 1963 में ये लोग पहुंचे थे और 1980 के आने के आसपास इजरायली फोर्स में काम करने का मौका मिला वनुनु को। इजरायली फोर्स के साथ वो जुड़ा रहा, काम करता रहा। 1976 में वनुनु को पता चला कि इसराइल का एक न्यूक्लियर प्लांट भी है, जहाँ पे ये होता था कि कपड़े और बाकी चीज़ें बन रहे हैं दुनिया से छुपा कर। और ये जो प्लांट था ये इसराइल में जो एक जगह थी वो था नेगेवे रेगिस्तान। तो उस रेगिस्तान के इलाके में ये एक न्यूक्लियर रिसर्च सेंटर के नाम पर था परमाणु प्लांट, जो कि एक डिज़र्ट में था जो मैंने आपको बताया। और इसी में फिजिक्स और केमिस्ट्री और मैथ सबका स्टूडेंट था, कॉलेज पास कर चुका था, होनहार स्टूडेंट था वनुनु। तो इसके इस न्यूक्लियर प्लांट में एक टेक्नीशियन के तौर पर जॉब लग गई। जब जॉब लगी तो बहुत सारी शर्तें थी, क्योंकि एक तो दुनिया की नज़र में भी था कि इसराइल परमाणु बम तो नहीं बना रहा, खासतौर पर सीआईए। और सिक्सटीज़ के दौर में ये था कि दुनिया को शक था कि इसराइल कुछ बना रहा है। कुछ लोगों को ये भी शक था कि शायद इसराइल के पास 10-15 न्यूक्लियर वेपन हैं, लेकिन इसराइल ना कभी इनकार करता ना इकरार करता। बट दुनिया को यही था कि इससे 10-15 से ज़्यादा इसके बाद बॉम्ब नहीं हो सकते। और इधर इसराइल जो है वहाँ पे अपना परमाणु कार्यक्रम 1960 से ही चला रहा था और दुनिया से छुपा हुआ था। फ्रांस को बिल्कुल पता था ये बात।
तो वहीं उसी जगह पर नेगेवे के डिज़र्ट इलाके में, रेगिस्तानी इलाके में ये plant nuclear research centre Israel का और डिमोना परमाणु प्लांट, डिमोना एक जगह का नाम है, तो वहाँ पे ये था। इसी में अब vanunu ने जाकर ना काम करना शुरू किया एक टेक्नीशियन के तौर पर। शर्तों में ये था कि जब ये नौकरी लगी उसको इस न्यूक्लियर प्लांट पे, तो ये एक खुफिया जगह थी, दुनिया की नज़र थी इस पर, तो हर एम्प्लॉय को बहुत गहराई से वहाँ पे चेक किया जाता था, कई टेस्ट लिए जाते थे, vanunu के भी हुए। जब नौकरी लगी तो फिर उसके बाद उसके सामने एक और शर्त रखी गई <clears throat> कि यहाँ नौकरी करने के दौरान अगले पाँच सालों तक वो किसी भी अरब कंट्री या कम्युनिस्ट देश का दौरा नहीं करेगा, वहाँ नहीं जाएगा, क्योंकि इसराइल जो है कम्युनिस्ट देश और अरब देश दोनों को अपना दुश्मन मानते थे। तो उन्हें लगता था कि वहाँ जाने के बाद ये लोग फंस सकते हैं, इनको ट्रैप किया जा सकता है। तो इन सारी शर्तों के साथ vanunu ने वहाँ काम करना शुरू किया। बीच में कई बार इसने कुछ नियम कायदे भी तोड़े, उसके बाद उसको वार्निंग भी दी गई, ये सिलसिला चलता रहा। फिर थोड़े दिनों के बाद इसका झुकाव वहाँ कम्युनिज्म की तरफ आ गया। तो इसराइल में भी एक कम्युनिस्ट पार्टी है, vanunu ने उसका भी, उसको भी ज्वाइन कर लिया। ये सारी चीज़ें भी उसके सीनियर तक गई, तो ये भी उसके ख़िलाफ़ जा रहा था। तो कुल मिलाकर लेकिन नौकरी ठीक ठाक चल रही थी। इसने 76 से 85 तक कुछ दिनों के लिए कुछ और नौकरी की, लेकिन फिर इसी परमाणु कार्यक्रम जो न्यूक्लियर प्लांट था वहाँ काम करता रहा और वहीं पे ये जॉब करता रहा। 85 में 27 अक्टूबर 1985 को vanunu ने ये नौकरी छोड़ दी। नौकरी छोड़ने के बाद भी उससे कहा गया कि आप उन देशों का दौरा नहीं करेंगे, आप जो यहाँ पे देखा आप उसके राज ये सारी चीज़ें नहीं करेंगे। उसने सारी चीज़ें की, उसके बाद उसे रिलीविंग लेटर मिला। लेकिन vanunu ने जो नौकरी छोड़ने से पहले एक काम किया, उसने इस न्यूक्लियर जो रिसर्च सेंटर या परमाणु प्लांट 57 पिक्चर, सत्तावन तस्वीरें उसने कैमरे में कैद कर ली गुपचुप तरीके से, और उन तस्वीरों को उसने अपने पास बड़े संभाल कर रखा। इस दौरान में ये नौकरी करते हुए इसराइल में रहने के दौरान भी उसका यहूदियों के बजाय कम्युनिज्म और इस तरफ ज़्यादा था। अरब के कई उसके दोस्त थे स्टूडेंट्स, फ़िलिस्तीन के लेकर उसके दिल में हमदर्दी थी, हालांकि यहूदी था। इन सारी चीज़ों ने उस वक्त की इजरायली गवर्नमेंट की एक तरह से उसको ख़िलाफ़ कर दिया था। तो ये बहुत सारी चीज़ें थी। 85 में इसने अपनी नौकरी छोड़ दी। फिर इसने कहा कि अब क्या करें, तो इसके बाद वो वहाँ से निकला। निकलने के बाद इसने कहा चलो दुनिया घूमते हैं। ये अमेरिका गया, फिर थाईलैंड गया, फिर वहाँ से म्यांमार गया, नेपाल गया, और ये सब घूमते घुमाते आखिरकार वो ऑस्ट्रेलिया में सिडनी पहुंचा।
सिडनी आने के बाद वहाँ उसने एक जॉब किया और उसने ये था तय कर दिया था कि मुझे सिडनी में ही बसना है। अब वो सिडनी में रह रहा है। सिडनी में उसे एक दोस्त मिला उसका पुराना दोस्त के साथ डेली बात होती। फिर उसने बताया अपने न्यूक्लियर प्लांट में अपनी नौकरी, अपने एक्सपीरियंस। फिर उसने कहा कि मैंने वहाँ ये देखा, मेरे पास ये तस्वीरें हैं। उसके दोस्त को लगा कि ये बहुत ही बड़ी खबर है। उसने कहा ये स्टोरी कोई भी वेस्टर्न मीडिया खरीद लेगी और तुझे कम से कम एक मिलियन डॉलर मिलेगा। vanunu को पैसे की ज़रूरत भी थी। उसने कहा ठीक है। तो उसने सबसे पहले कहा कि किसको पकड़ूं, तो उसने न्यूज़ वीक से बात की, पर न्यूज़ वीक वालों ने ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया नहीं। फिर उससे कहा गया कि तू एक काम कर, लंदन में एक न्यूज़पेपर है संडे टाइम्स, उसका एक जर्नलिस्ट है पीटर हॉनमैन, हॉनम, पीटर हॉनम से मिल। उसने कहा ठीक है। इसके बाद अब vanunu ने पीटर हॉनम से कांटेक्ट किया और उसने कहा कि ऐसे ऐसे ये दुनिया समझती है कि इसराइल का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो काफ़ी छोटा है, दस पंद्रह बॉम्ब है, लेकिन मैंने वहाँ पे जो काम किया है एज ए टेक्नीशियन, जो मैंने अपनी आंखों से देखा है वहाँ जिस तरीके से प्लेटेनियम और बाकी चीज़ों की इस्तेमाल हो रहा है, तो उसके हिसाब से ये था कि कम से कम 150 टू 200 के बीच में इसराइल के पास न्यूक्लियर बॉम्ब है। अब 150 एंड 200 के बीच में ये बहुत बड़ी तादाद हो जाती है। ब्रिटिश जर्नलिस्ट संडे टाइम्स का, उसे लगा इस स्टोरी में दम है, एक टेक्नीशियन है, उसने उसे लंदन बुलाया। अब ये पहुंच गया लंदन। अब वो इसकी पूरी स्टोरी को सुन रहा है। फिर उसने 57 पिक्चर दिखाए। अब उस ब्रिटिश जर्नलिस्ट को ये भी पता है कि ये इसराइल से है, वहाँ पे एक न्यूक्लियर प्लांट में काम कर चुका है। ये खबर अगर लीक हो गई कि या वहाँ की इन्फॉर्मेशन यहाँ दे रहा है तो इसकी जान को ख़तरा है, Mossad वाले पीछे पड़ जाएंगे। तो उसने उसको अलग अलग नामों से लंदन में अपने दफ्तर के बाहर अखबार के जो करीबी होटल था वहाँ ठहराया, फिर बीच में होटल चेंज कराया, फिर इसे भी पसंद नहीं आया, फिर वापस दूसरे होटल में रखाया। ये सब चलता रहा। <clears throat> अब vanunu लंदन में है और वहाँ पे उसके सारे इस आर्टिकल पे काम हो रहा है और इस संडे टाइम्स में उस जर्नलिस्ट को उसकी पूरी रिपोर्ट छापनी है। सारी बातचीत कई मीटिंग्स के बाद, फोटो के बाद डील हो ही चुका था, पैसे मिले। अब इस खबर को कंफर्म करना था क्योंकि एक टेक्नीशियन एक न्यूक्लियर प्लांट में काम करके आया कुछ साल, तो उसके भरोसे पे एक जर्नलिस्ट एक ऐसे अखबार जिसकी साख है एक तरफा स्टोरी नहीं छाप सकता। और जर्नलिज्म का एथिक्स है कि आप हमेशा क्रॉस चेक करें, एक के ख़िलाफ़ है तो आप दूसरे तरफ से भी आप उसको पता कीजिए। तो सबसे पहले तो जो कुछ vanunu ने बताया, इस जर्नलिस्ट ने जितने भी जो न्यूक्लियर के एक्सपर्ट्स थे उनसे राय ली, उनसे बताया कि ये चीज़ें हैं, ये मटेरियल है, ये पिक्चर है, ये उसका दावा है, कितना सच है। जितने एक्सपर्ट्स थे उन्होंने कहा कि vanunu जो भी कह रहा है वो फैक्चुअल है और सही है और उसकी बातों में दम है।
जर्नलिस्ट को लगा ठीक है, उसने पूरी रिपोर्ट तैयार की। अब रिपोर्ट तैयार करने के बाद उसे सामने वाले का भी रिएक्शन चाहिए, जो मैंने कहा जर्नलिज्म का इथिक्स, कि हम आपके ख़िलाफ़ ये स्टोरी करने जा रहे हैं, एक रिपोर्ट आई है कि आप लोग इस तरीके से वहाँ पे चोरी छुपे न्यूक्लियर प्लांट और वहाँ बॉम्ब बना रहे हैं और आपके पास करीब 150 टू 200 के करीब बॉम्ब है, तो इस पर आपका क्या कहना है। अब ये बात जो है सितंबर में, सितंबर 1986, इस जर्नलिस्ट पीटर हॉर्न में पहली बार लंदन में जो इजरायली एम्बेसी थे उसके एम्बेसडर को एक लेटर लिखा और कहा कि जो संडे टाइम्स है वो एक रिपोर्ट छापने जा रहा है और हमारी रिपोर्ट ये ये है, हमारे ये ये दावे हैं, आपको इस पे जो कुछ कहना आप अपना वर्जन दे दीजिए, हम इसको छापेंगे। अब जब लंदन की इजरायली एम्बेसी में ये चीज़ें आई और उसने उन सत्तावन में से तीन पिक्चर भी भेज दिए, एम्बेसडर की हवा ख़राब हो गई। उसने फ़ौरन इसराइल तेल अवीव में अपने सीनियर को कांटेक्ट किया, वहाँ से बात सरकार तक गई, सरकार के बाद Mossad तक बात गई। अब यहाँ ये हुआ कि इसराइल के अमेरिका के साथ अच्छे रिश्ते और वो अमेरिका से भी झूठ बोल रहा है कि हमारे पास इतने बॉम्ब नहीं है। इसराइल के ब्रिटेन के साथ अच्छे रिश्ते, उस वक्त मार्गरेट थैचर प्राइम मिनिस्टर थी ब्रिटेन की, उनसे भी झूठ बोल रहा है। ये लोग इसराइल की मदद भी कर रहे हैं, तो अगर ये रिपोर्ट आ गई तो इसराइल की बड़ी बदनामी होगी और शर्मिंदगी भी होगी। अब इसराइल में तय हुआ कि किसी तरह से इस रिपोर्ट को रोका जाए और vanunu को रोका जाए और ये रिपोर्ट पब्लिश ना हो। तय हुआ कि Mossad को ये काम सौंपा जाए। इसी के बाद Mossad की एक ख़ूबसूरत जासूस को लंदन भेजा गया। अपने एक बॉयफ्रेंड के साथ वो लंदन में थी। 24 सितंबर 1986 ये वो तारीख थी जब पहली बार वो जासूस, उसे पता था, उसने सारी रैकी कर ली vanunu कहाँ ठहरा हुआ, किस होटल में है, कब कहाँ निकलता है बाहर, कब कॉफ़ी पीने जाता है। वो सड़क से गुजर रहा था और ये जानबूझकर अपने बॉयफ्रेंड के साथ उसके सामने से गुजरी। इसने कुछ ऐसे इशारे किए, vanunu का ध्यान उसकी तरफ गया। vanunu, इसके बाद दोनों में बातचीत हुई तो लंदन की एक सड़क पर पहली बार वो लड़की vanunu से मिलती है अनजान बनकर, लेकिन उसकी कुछ हरकतें ऐसी थी कि vanunu का ध्यान उसकी तरफ जाता है। वो देखता है लड़की कुछ उसे लगता है कि घबराई हुई सी है, कुछ परेशान सी है, कहीं खोई हुई है। फिर अचानक लड़की उसको हेलो बोलती है, vanunu भी हेलो बोलता है। फिर वो दोनों एक दूसरे से बात करते हैं। वो अपना नाम बताती है, कहती मेरा नाम सिंडी है, मैं एक अमेरिकन ब्यूटिशियन हूँ जो लंदन आई हुई। vanunu की इस पहली मुलाकात में vanunu उससे बहुत प्रभावित होता है। Mossad की जितनी जासूस हैं, ख़ासतौर पर लेडी जासूस जो हनी ट्रैप करती हैं, उन्हें ट्रेनिंग ही ऐसी दी जाती है कि आपको सामने वाले को अपनी तरफ खींचना है। तो वो अपने काम में माहिर थी, उसे मालूम था एक मुलाकात काफ़ी है। इसे एक मुलाकात में vanunu उसका दोस्त बन गया। इसके बाद वो बताती है कि मैं फ़लाने जगह ठहरी हूँ, vanunu भी बता देता मैं यहाँ ठहरा हूँ। लड़की ये नहीं बताती कि वो इजरायली है, वो अपने आप को अमेरिकन ब्यूटिशियन बताती है। इसके बाद दोनों की मुलाकातों का सिलसिला शुरू होता है। अब vanunu उसे अपने होटल में ही बुलाता है, दोनों मिलते हैं।
लड़की भी पूरे पेशेंस के साथ उससे मिलती जुलती रहती है, उसके साथ वक्त बिताती है, कॉफ़ी पीने जाती है। कुछ दिनों में ही दोनों बेहद करीब आ जाते हैं। vanunu इस बात से बेखबर कि सामने वाली कौन है। इसके बाद बातचीत करते करते एक दिन लड़की उसे एक ऑफर देती है और कहती है कि यहाँ बोर हो गए हैं, चलते हैं कहीं घूमने के लिए इंग्लैंड से बाहर। तो उसने कहा कहाँ? तो उसने कहा इटली चलते हैं, रोम। अब यहाँ मकसद ये था कि इस Mossad के एजेंट को ये साफ साफ कहा गया था कि लंदन के अंदर vanunu पे कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होगी, ना उसको किडनैप किया जाएगा, ना उसे जबरन लंदन से बाहर निकाला जाएगा, ना उसे मारा जाएगा। क्योंकि अगर ऐसा कुछ हुआ तो उस वक्त की Israel की सरकार 86 में और ब्रिटेन की सरकार मार्गरेट थैचर की अगुवाई में, दोनों के रिश्ते बड़े अजीब थे। बल्कि कुछ ऑपरेशन ऐसे हुए थे जिसमें Mossad को केजीबी, जो ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी, उसने मदद की थी। तो ये साफ इंस्ट्रक्शन था कि अगर vanunu को ब्रिटेन से निकालना है तो उसकी मर्जी से ही निकाला जाएगा। तो इस लड़की ने, इस जासूस ने ऐसा जाल बिछाया कि vanunu खुद तैयार हो गया। उसने कहा ठीक है, कहीं घूमने के लिए चलते हैं। वो भी बहुत दिन से अकेला परेशान तंग हो गया था। इसके बाद फिर तय होता है और अक्टूबर में ये दोनों लंदन से इटली पहुंचते हैं। इटली पहुंचने के बाद वहां एक अपार्टमेंट में ये लोग पहले रहते हैं, फिर उसके बाद इधर उधर रहते हैं। लेकिन vanunu को पता ही नहीं था कि उसे इटली क्यों लाया गया, क्योंकि उसे ब्रिटेन की सरहद से बाहर निकाला जाना था। सरहद से बाहर आ गया। अब यहाँ पर सिग्नल मिल चुका था कि vanunu बाहर आ चुका है। रोम में पूरी तैयारी हो गई। रोम के एक फ्लैट में जब ये Mossad के एजेंट vanunu को लेकर पहुंचती है एक रात, तो वहाँ ऑलरेडी Mossad के तीन और एजेंट पहले से मौजूद थे। उन्हें देखकर vanunu घबरा जाता है, लेकिन इससे पहले कि कुछ करता, शोर मचाता, वो उस पर काबू पा लेते हैं और उसको बेहोशी का इंजेक्शन दे देते हैं। वहाँ की एम्बेसी के ज़रिए एक स्पीड बोट ऑलरेडी तैयार थी। रात के अंधेरे में गाड़ी में डालकर एम्बेसी के, ताकि कोई चेकिंग और बाकी चीज़ें ना हो, vanunu को लेकर ये लोग समंदर किनारे पहुंचते हैं। इट पीस जो स्पीड बोट है उसमें डालते हैं और सेवेंथ अक्टूबर 1986 को vanunu को लेकर ये लोग रोम से तेल अवीव और हाफिया के बीच एक जगह है Israel में, वहाँ पहुँचते हैं। वहाँ पे सूचना पहले से थी, वहाँ पे ऑफिशियल बाकी आए हुए थे। तब तक पूरे रास्ते में जो है vanunu बेहोश था। वहाँ ले जाने के बाद उन ऑफिशियल्स के हवाले कर दिया जाता है। इसके बाद vanunu के ऊपर एक जुल्म सितम का दौर शुरू होता है। इजरायली एजेंसियों को और वहाँ की सुरक्षा जो एजेंसियाँ थी उनको, Mossad को इस बात का गुस्सा था कि एक यहूदी अपने देश का राज जाकर वेस्टर्न कंट्री को बेच रहा है।
कहते हैं कि जब पूछताछ उससे हुई तब उसने हमेशा कहा कि मैं जो हिंसा है, बॉम्ब है, इनके ख़िलाफ़ हूँ। बोला अगर इसराइल में शांति है तो फ़लस्तीन में भी शांति होनी चाहिए। उसको लेकर फ़लस्तीन में भी, फ़लस्तीन को लेकर भी हमदर्दी थी। तो उसका ये था कि पूरी दुनिया, पूरी मानव जाति खुश रहे और हिंसा से दूर रहे, और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ें दुनिया के सामने आए ताकि इसराइल की पोल खुले और इसराइल इन चीज़ों से बचे। इसके बाद अदालत में मुकदमा शुरू हुआ, लेकिन इधर ये गायब हुआ। सेवन्थ अक्टूबर को पहुंचता है। उधर कहानी देखिए 48 घंटे पहले। अब वो जर्नलिस्ट जो है वो ढूंढ रहा है कि ये कहाँ गया, मिल नहीं रहा है। उसे डाउट हो जाता है कि इसको Mossad उठा कर ले गए। सात अक्टूबर को vanunu Israel पहुंचता है और उससे 48 घंटे पहले फिफ्थ अक्टूबर 1986 को इसी अखबार में, संडे टाइम्स में जर्नलिस्ट पीटर होनम की ये पूरी रिपोर्ट छप जाती है। उस रिपोर्ट को जो हेडलाइन दिया गया था वो ये था, reveal the secrets of Israel nuclear arsenal. अब इस रिपोर्ट के छपते ही पूरी दुनिया में कोहराम मच जाता है। जितनी बड़ी बड़ी खुफिया एजेंसी थी वो शर्मिंदा हो जाती हैं कि वो बरसों से लगी हुई हैं, लेकिन इसराइल का राज उन्हें नहीं मालूम। और यहाँ एक न्यूज़पेपर, एक संडे टाइम्स ब्रिटेन का, वो एक खुलासा कर रहा है कि इसराइल के पास 10-15 नहीं बल्कि उसके हिसाब से 150 से 200 के बीच न्यूक्लियर वेपन है। वो सारी तस्वीरें, सारे एक्सपर्ट्स के कमेंट्स, एम्बेसी को कांटेक्ट किया, ये सारी चीज़ें डिटेल के साथ इस रिपोर्ट में शामिल थी। और इस एक रिपोर्ट ने इसराइल को परेशान कर दिया। Israel vanunu को तो उठा कर ले आया, लेकिन उस रिपोर्ट को छपने से रोक नहीं पाया। और उसके इसराइल पहुंचने से दो दिन पहले इस न्यूज़पेपर में ये रिपोर्ट छप गई। इसराइल इस गलतफहमी में था कि शायद उनकी ऑफिशियल वर्जन और वो रिएक्शन के बाद ही ये रिपोर्ट छपे, उसके बिना छापेंगे नहीं। लेकिन इस बीच में जो कहानी में ट्विस्ट आई कि vanunu अचानक गायब हो गया, जिसे होटल में इस अखबार वालों ने रखा था, वो उसको कुछ बिना बताए हुए, तो उन्हें डाउट हो गया कि वो कस्टडी में है। तो इसीलिए उन्हें मजबूरन ये रिपोर्ट छापनी पड़ी। और उस रिपोर्ट के साथ उन्होंने ये भी अंदेशा जताया कि vanunu को किडनैप कर लिया गया है और वो इसराइल में है। इसराइल इससे मना करता रहा। सात अक्टूबर को इसराइल पहुंचा था, फिफ्थ अक्टूबर को ये रिपोर्ट छपी थी। इसराइल उसके बाद महीने भर तक मना करता रहा। आखिरकार नाइन्थ नवंबर 1986, 9 नवंबर 1986, यानी कि vanunu को किडनैप करके इसराइल आने के दो महीने बाद इसराइल और इसराइल सरकार को यह मानना पड़ा कि vanunu उनके कब्जे में है। इसके बाद मुकदमा चला। मुकदमे में देश के ख़िलाफ़ देश के राज को बेचने का इल्ज़ाम लगा और कहते हैं कि इसके लिए वहाँ पे इसराइल में जो सज़ा है वो सज़ाए मौत है, डेथ पेनल्टी। लेकिन इसराइल का एक और कानून है, अब उसे आप अच्छा कहें या बुरा कहें मुझे नहीं मालूम, लेकिन कानून ये है कि वहाँ के जिस जुर्म के लिए सज़ाए मौत है वो जुर्म अगर एक यहूदी ने किया है तो फिर वो उसे डेथ पेनल्टी या सज़ाए मौत नहीं देते, फिर उसे साल में तब्दील कर देते हैं, उम्र कैद 20 साल, 30 साल, 40 साल। अब यहाँ पे vanunu एक यहूदी था और जो जज फैसला सुना रहा वो भी एक यहूदी है। यहाँ तक कि जो सरकारी वकील जिसने ये पूरा मुकदमा लड़ा vanunu के खिलाफ, उसने भी अपने मुकदमे की पैरवी ख़त्म करने के बाद अदालत से ये तो कहा कि कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए vanunu को, लेकिन एक बार भी ये नहीं कहा कि इसे सज़ाए मौत दी जाए, क्योंकि वो यहूदी था। और इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और उसके यहूदी होने की वजह से जिस जुर्म के लिए मौत की सज़ा मिलनी थी, vanunu को 18 साल कैद की सज़ा मिली। 18 साल तक वो कैद में रहा। इन 18 सालों में करीब 11 साल तो उसे अकेला तन्हा रखा गया, बहुत टॉर्चर भी किया गया। आखिरी के 7 साल उसे बाकी कैदियों के साथ रखा गया। इस दौरान vanunu की ये खबर दुनिया भर में आई और दुनिया भर में vanunu को के चाहने वाले भी पैदा हो गए और उन्होंने एक, इसे एक विसल ब्लोवर के तौर पर भी लिया कि इसने मानवता के लिए एक अच्छा काम किया। दूसरा पक्ष ये था कि इसने इसराइल के ख़िलाफ़ काम किया, लेकिन उसको लेकर दुनिया में बड़ी तारीफ़ भी हुई और बहुत सारे जो मानवाधिकार संगठन है वो इसके सपोर्ट में आए। आखिरकार 18 साल की कैद के बाद 21 अप्रैल 2004 को, 21 अप्रैल 2004 को vanunu को जेल से रिहा किया गया, कुछ शर्तों के साथ। एक, विदेशियों से नहीं मिलेगा, देश से बाहर नहीं जाएगा, ये सारी चीज़ें और बाकी और कोई बात डिस्क्लोज नहीं करेगा। vanunu ने फिर एक चर्च में शरण ली, कुछ दिन अपार्टमेंट में रहा, फिर एक चर्च ने उसको दिया, फिर वो वहाँ गया। उसने नॉर्वे से मांगी कि हमें पनाह दिया जाए। नॉर्वे ने पहले हाँ कहा, फिर ना कहा। बीच में फिर इसको कई बार <clears throat> vanunu को कुछ शर्तें तोड़ने के लिए कुछ विदेशियों से, जर्नलिस्ट से मिला, तो उसको 6 महीने की और सज़ा दे दी, एक बार और 6 महीने की सज़ा दे दी रिहाई के शर्तों को के उल्लंघन में। इसमें कई संगठन बाद में आए कि यह जुल्म है, नहीं होना चाहिए, लेकिन ये चलता रहा। <clears throat> आज 2022 है, vanunu अब भी इसराइल में है, लेकिन पहरे में है। आज भी उसके ऊपर शर्तें लागू। हर साल वो सुप्रीम कोर्ट को चैलेंज करता है कि मुझे पूरी आज़ादी के साथ जीने, जहाँ जाऊँ वहाँ जाने, जिससे मिलना चाहूँ उससे मिलने की इजाज़त दी जाए, लेकिन वहाँ की कोर्ट ने अभी तक इजाज़त नहीं दी है। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब vanunu के नाम पे 1987 से लेकर लास्ट एक साल पहले तक हर बार जो नोबेल का पीस प्राइज़ दिया जाता है दुनिया में, उसके लिए उसको नॉमिनेट किया जाता है, हर साल मिला नहीं। एक बार ऐसी और नॉमिनेट किया गया तो खुद vanunu नहीं, नोबेल पीस जो प्राइज़ के ऑर्गेनाइजर उनको एक लेटर लिखा और उसने कहा कि इस साल मुझे आप नॉमिनेट मत करो। उसकी वजह यह थी कि उस साल इसराइल के प्राइम मिनिस्टर को भी नॉमिनेट किया गया था और उसने कहा कि यही वो कल्प्रिट है, यही वो हैं जो परमाणु बम और सारी चीज़ों के बनाने के पीछे हैं, तो मैं उनके साथ नॉमिनेट नहीं होना चाहता हूँ। तो अब भी vanunu वही है, अब इस पूरे दौरान में कहानी में एक और चीज़ आती है कि vanunu को कहा गया कि जब तुम ब्रिटेन से इटली पहुंचे और फिर इसराइल पहुंचे तो तुम्हें मालूम है वो लड़की कौन है? उसने कहा हाँ, उसका नाम सिंडी है, बहुत अच्छी दोस्त है, उसे बताएगा नहीं, वो Mossad की एजेंट थी। आखिर तक सिंडी के जासूस होने की बात को vanunu ने नहीं माना। जब रिहा हुआ तो एक बार उसे पता चला और वो किसी तरह सिंडी के घर पहुंच गया। वहां गया तो सिंडी का हस्बैंड मिला। उसने सिंडी को पहचान लिया, बट सिंडी ने कहा कि मेरा नाम सिंडी नहीं है। उसका असली नाम था सैरिल हेनिन बेंटोव और वो अपने हस्बैंड के साथ खड़ी थी और सामने vanunu था जिसे पकड़ने के लिए वो लंदन गई थी, जिसने हनी ट्रैप का जाल बिछाया था। उसने सारी कहानी बताई। फिर उसने कहा कि एक तुम्हारी तस्वीर है मेरे पास और उस तस्वीर में और इस तस्वीर में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। वो सिंडी असल में कोई और नहीं, सैरिल हेनिन बेंटोव ही थी, इजरायली आर्मी के एक मेजर की वाइफ जो Mossad की एजेंट थी, जिसको ये टास्क दिया गया था। और इस एजेंट की दूसरी खास बात यह थी कि इसी सिंडी या सैरिल हेनिन बेंटोव, जब ये सारी कहानी आई और मीडिया में आई कि किस तरीके से एक vanunu को पकड़ा गया, लंदन से लाया गया यहाँ तक, इसको लाने वाली एक Mossad की लेडी जासूस थी। कुछ वेस्टर्न कंट्री ने उस जासूस की तस्वीर छाप दी, क्योंकि vanunu के पास भी फोटो थी। उस तस्वीर को देखकर एक शख्स आया और उसने कहा कि ये मेरी बेटी है, लेकिन मेरी बेटी Mossad की जासूस है ये मुझे भी नहीं मालूम आज तक। तो अंदाज़ा लगाइए कि एक बेटी जासूस है, Mossad की एजेंट है, बाप तक से ये राज उसने छुपा कर रखा। इसीलिए Mossad के जासूस कहते हैं कि सबसे कारगर, सबसे कामयाब है। तो ये थी कहानी एक ऐसे शख्स की जो इसराइल का सबसे बड़ा राज। इस राज के फाश होने के बाद एक चीज़ और हुई इस रिपोर्ट के आने के बाद कि इसराइल ने पहली बार माना कि हाँ, इस नेगेवे जो पावर प्लांट है उस वहाँ पे वहाँ पे न्यूक्लियर प्रोग्राम चल रहा है और जो कुछ vanunu ने कहा है वो सच है। और इसके क्या कहते हैं कि बाद में सीआईए और बाकी एजेंसियों को बड़ी शर्मिंदगी के का सामना करना पड़ा। इवन इसराइल के प्राइम मिनिस्टर को उस वक्त अमेरिकी प्रेसिडेंट का भी सामना जो करना पड़ा बड़ी शर्मिंदगी से, क्योंकि इसराइल ने अमेरिका तक से झूठ बोला। लेकिन एक टेक्नीशियन ने एक जर्नलिस्ट के जरिए पूरी राज को खोल के रख दिया और एक रिपोर्ट ने इसराइल का सच सामने कर दिया। लेकिन उसी शख्स को इसराइल अपने Mossad के जरिए वापस लेकर आता है। तो उम्मीद है ये कहानी पसंद आई होगी। अब कहानी ख़त्म करूं उससे पहले अपना वही सिलसिला। आज मनदीप तिवारी का जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे मनदीप। शिवांशु तिवारी ने भेजा है। इसके अलावा सुनील कुमार का भी आज जन्मदिन है और धरांग वाला गांव के हैं ये, पंजाब से, तो हैप्पी बर्थडे सुनील। श्रेयास, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे श्रेयास। और सारा जी, संतोष, बबीता, सार्थक छेत्री, इन लोगों ने ये भेजा है, तो हैप्पी बर्थडे। इसके अलावा विजय ब्याहुत, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे विजय। आकाश कुमार राज ने भेजा है। सुयोग मास्कर का भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे सुयोग। इसके अलावा नवीन, इनका भी आज जन्मदिन है, हैप्पी बर्थडे नवीन। ये कॉन्गो साउथ अफ्रीका में रहते हैं और इनके दोस्त एसपी राठौर, वो भी कॉन्गो में साथ रहते हैं, उन्होंने भेजा है। इसके अलावा आज काजल और जानेश्वर पाल, इनकी एनिवर्सरी है, तो आप दोनों को ही बहुत बहुत बधाई। वाजिद सईद, इन्होंने लिखा है कि अमित फिल्म कुली में अमिताभ बच्चन जब घायल हुए थे, जो पुनीत इस्सर की कहानी, क्या वो सच है? बिल्कुल सच है वाजिद साहब। वो एक शूटिंग चल रही थी जिसमें फाइट सीन था और फाइट सीन चल रहा था, वहाँ पे फाइट मास्टर और तमाम लोग भी थे, लेकिन उसी फाइट सीन के ज़रिए एक्सीडेंट के थ्रू जब टेबल को एक पुश किया जाता है तो उस टेबल का कोना, पहले तो एक घूस, टेबल का कोना अमिताभ बच्चन के पेट में लगता है और फिर इत्तेफाक से वहीं पे वो घूसा भी जाकर लगता है। और पुनीत इस्सर ने बाद में एक इंटरव्यू में कहा था, चूँकि वो नए नए उस वक्त और अमिताभ बच्चन सुपरस्टार के साथ काम कर रहे थे, कि वो इस सीन को लेकर बड़े एक्साइटेड थे और इसी चक्कर में उन्होंने बहुत ज़्यादा ही थोड़ा ज़ोर से पंच मार दिया और उन्हें पता नहीं था कि टेबल का कोना ऑलरेडी वहीं पे लग चुका है। तो एक हादसा था एक शूटिंग के दौरान, इसमें कोई साजिश नहीं थी, एक गलती थी। इसके अलावा सोमेन विश्वास हैं वेस्ट बंगाल से, इन्होंने कहा वेस्ट बंगाल के लोगों का नाम नहीं लेते, ऐसा कुछ नहीं है सोमेन साहब, मैं कहीं भेदभाव नहीं करता हूँ, आपको पता है पूरा देश अपना है, एक ही है। तो ऐसा नहीं कि बंगाल, बिहार और झारखंड या महाराष्ट्र, पंजाब, गुजरात में कोई मेरा अपना और कोई बेगाना है, सभी अपने हैं। कई बार हो जाता है ऐसा, पर आज आपको ये शिकायत नहीं होगी। आशुतोष, और पर ये इन्होंने कहा आप मुझे आशु बुलाइए क्योंकि मेरे तमाम दोस्त आशु बुलाते हैं, तो हेलो आशु। मयंक रावत हैं कि स्टोरी की फरमाइश की है। इसके अलावा नृपेन पटेल हैं न्यूयॉर्क से, और इन्होंने कहा कि कभी जुडिशियल के पूरे सिस्टम पे कैसे काम करता है, जैसे कोर्ट कितनी तरह के होते हैं, जज क्या होता है, ट्रायल क्या होता है, बेल क्या होती है, ये सारी अगर कभी बताएं तो मैंने पहले कभी कई बार किस्तों में बताया है, लेकिन नृपेन साहब किसी एक दिन में पूरे जुडिशियल सिस्टम की आप लोगों को कहानी सुना देंगे। अगर आप लोग वाकई सुनना चाहते हैं कि हमारा पूरा सिस्टम कैसे काम करता है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो आप ज़रूर मेल करके भी मुझे बताइए। अगर लगेगा कि लोग ज़्यादा सुनते हैं और ये ना लगे कि उनको बोरिंग लेक्चर दे रहा हूँ या किताब या कहाँ वो पढ़ा रहा हूँ मैं बुक से जुडिशियल के बारे में, तो बिल्कुल नहीं सुनाऊंगा। अगर सुनना चाहेंगे तो आप ज़रूर सुनाऊंगा। इसके अलावा पुष्पा सुब्रमण्यम जी, सो सॉरी, पुष्पा जी ने लिखा है कि नवंबर इकतीस का नहीं तीस का होता, कल की कहानी में मैंने इकतीस बोल दिया, तो इसके लिए दिल से माफ़ी पुष्पा जी, मैं भी इंसान हूँ, गलतियाँ हो जाती हैं और मैथ तो मेरा बचपन से वैसे ही कमज़ोर, आपको पता है, फिर भी ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए, लेकिन कई बार हो जाती है, तो इसलिए माफ़ कर दीजिएगा।
इसके अलावा चित्रा गांधी जी हैं, thank you so much Chitra ji. Sudhir Dahiya हैं और कल की स्टोरी जो थी इन्होंने भी सिफारिश की थी, बाकायदा कुछ कटिंग भी भेजी थी। परेश ठक्कर हैं, सरफराज अंसारी हैं, इसके अलावा जितेंद्र कुमार सैनी हैं, दिनेश एम एन I P S की कहानी सुनना चाहते हैं, और भी कुछ लोगों ने कहा है। इसके अलावा शिबिर अहमद हैं, ये होजाई असम से हैं। और ग्रीष्मा, हाँ आज दो चीज़ें हुई थी। एक आपको याद होगा मैंने CRIME Tak में कुछ वक्त पहले बताया था कि गुजरात में एक कैसे लड़के ने, एक ग्रीष्मा नाम की लड़की सोलह सत्रह साल की, उसको बाकायदा उसका गला काट दिया था, और वो भी एकदम यंग लड़का था जिसने ये किया। करीब सत्तर दिनों के बाद आज वहां की एक अदालत ने फैसला सुनाया और ग्रीष्मा के कातिल उस लड़के को, जो शायद एक तरफा प्यार में पागल था, उसे सजाए मौत दी है, यानी फांसी की सज़ा सत्तर दिनों में। बट ये मतलब नहीं है इसका कि उसको अब फांसी हो जाएगी। मैंने कहा अभी कहा ही किसी ने जुडिशियल सिस्टम, तो अभी लंबी लड़ाई है। इस फैसले के खिलाफ मामला हाई कोर्ट में जाएगा, हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट के बाद फिर सुप्रीम कोर्ट में, फिर सुप्रीम कोर्ट के बाद प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास। तो सत्तर दिन में इस कोर्ट ने तो अपना फैसला सुना दिया। निर्भया में भी आपको पता है कि एक सौ कुछ दिनों में फैसला आ गया था, लेकिन उसके बाद हाई कोर्ट ने तीन चार साल लिए, सुप्रीम कोर्ट ने चार पाँच साल ले लिए, तो करते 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 वो करीब आठ नौ साल तो ऐसे ही निकल गए थे। तो ये सत्तर दिन में आ गया, लेकिन आगे की राह भी आसान नहीं है, आगे वक्त लगेगा। लेकिन ये है कि ऐसी संगीन जुर्म के लिए मुझे लगता है कि संगीन से संगीन सज़ा होनी ही चाहिए, ताकि लोगों के दिलों में खौफ हो, कानून का भी और सज़ा का भी। इसके अलावा दूसरा मनसुख हिरेन केस में एक आया था, एनआईए ने एक चार्जशीट के तौर पर दाखिल किए बॉम्बे हाई कोर्ट में कि मनसुख हिरेन के कत्ल की असली जो साजिश रची थी वो कोई और नहीं बल्कि प्रदीप शर्मा एनकाउंटर स्पेशलिस्ट वो थे, और उन्होंने ये साजिश रची थी। तो ये दूसरा अपडेट था। तो आज इतना ही कहानी में। अब आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.